तो क्या हाल चाल, सत श्री अकाल, मैं हूं neon man एंड गाइस आज हम लोग बात करने वाले हैं elvish yadav और dhruv rathee के बारे में। तो क्या dhruv rathee के वीडियो की वजह से elvish yadav को काफी HATE मिल रहा है? वेल गाइस, आप लोगों को पता होगा लास्ट कुछ हफ्तों से जब से dhruv rathee ने अपना the Kerala story वाला वीडियो अपलोड किया था, तब से वो वीडियो के अराउंड बहुत ज्यादा कंट्रोवर्सीज हो रहे थे, बहुत सारे यूट्यूबर्स उनके ऊपर वीडियोस बना रहे थे। वेल फाइनली उन सबको रिस्पॉन्ड करते हुए dhruv rathee कल एक वीडियो अपलोड की है एंड यहाँ पर स्पेशली एक बड़ा सेगमेंट उन्होंने elvish yadav के ऊपर रिप्लाई दिया। एंड not only इस टॉपिक पर रिप्लाई, उन्होंने बहुत सारे चीजों के बारे में बात किया about Elvish Yadav. Of course मैं पूरा क्लिप तो इधर प्ले नहीं कर सकता हूं, बट एक छोटा सा सेगमेंट मैं आपको दिखा देता हूं।
जो बेसिक ह्यूमिलिटी और एम्पैथी वाली चीजें होती है कि अपनी दौलत पर घमंड मत करो और गरीबों का मजाक मत उड़ाओ, वो भी नहीं एक्सपेक्ट किया जा सकता तुझसे।
भाई हमारे बाप दादा ने कमा रखा है, देखो इसमें कोई वो बात नहीं है, जिसने कमा रखा कमा रखा, जिसने नहीं कमा रखा नहीं कमा रखा। क्योंकि बाप दादा का पैसा उड़ा रहे हैं भैया।
आज के दिन कोई भी 15-16 साल का लड़का तेरी वीडियोस देखेगा तो क्या सीखेगा वो? औरतों को खिलौनों की तरह ट्रीट करना, गाली गलौज करना, ऑनलाइन बुलिंग करना,
ऐसा कर दो, अकाउंट उड़ा दो उसका, एक काम करो यहाँ मेंशन कर रहा हूँ, उड़ा दो।
हुक्के का एडिक्शन डालना, फालतू की लग्जरी गाड़ियों का दिखावा करना। एल्विश, तूने अपने वीडियो में कहा कि तेरे अंदर मेरे लिए कोई HATE नहीं है, मैं भी यही कहना चाहूंगा, मेरे दिल में भी तेरे लिए कोई रत्ती भर तक HATE नहीं है। सच कह रहा हूं, मैंने तेरा पुराना वीडियो इसलिए इग्नोर किया था क्योंकि वो सिर्फ मेरे ऊपर था, लेकिन इस बारी तू पूरे राज्य को बदनाम कर रहा है, तू देश में पूरी एक कम्युनिटी को बदनाम कर रहा है, तू जिस तरीके से नफरत फैला रहा है वो देश को बांटने का काम करती है। इसलिए मैंने मजबूरन ये वीडियो बनाया। इस मैसेज को थोड़ा पॉजिटिवली लियो। अगर सिर्फ तेरे से पर्सनली बात करनी होती तो कॉल पे भी बात कर सकता था, लेकिन यहाँ एक जनरल मैसेज भी देना है यूथ को।
सो आफ्टर this video अब elvish yadav की तरफ से भी एक रिस्पॉन्स वीडियो आया, वो अपने मेन चैनल में ये वीडियो अपलोड किए। अब मेरी बारी, यहाँ पर भी वो काफी ज्यादा dhruv rathee के बारे में बात किए। एक छोटा सा पार्ट मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ।
जर्मनी की पब्लिक लग रही है, जर्मनी के बंदे है तो यहीं का ही खावे बाहर की है।
हाँ पब्लिक नहीं, जर्मनी का
हमें तो सारी चीज वो है welcome, हम तो ना बुरा मानना है ना दिल पे ले में, कोई दिक्कत वाली बात ना, पर हमारी गाड़ी नहीं चलेगी। मैनिपुलेशन करते हो तुम, इसका मतलब करते हो। अब तुम यार अब पुरानी चीज ठाक है, ये करता वो करता, कुछ भी टाल है मार तो जब फर्क ना पड़े, जब फर्क ना पड़े कर दिया ना। तेने मेरा क्या करा, तेने पहले के टाइम पे क्या क्या करा, ढंग से अगर पोल खोलने पागा ना भाई। कैसे भी हो अपने मम्मी पापा द्वारा तो रह, मैं अपने देश में रहे, अपने मम्मी पापा द्वारा रहे।
अपने देश में रह भाई,
मैं सिटीजनशिप के चक्कर में कोई बाहर की ना सेट करी भाई। अकल बढ़ाएंगे यार, कैसे बढ़ाया कल यो जर्मनी जाके बढ़ाया। चलो जर्मनी, और जर्मनी तो आ रहा हूँ मैं, वहीं मिलूंगा अगर वहीं होएगा वहां एक बार मिल के तो गले मिल मेरे भाई।
Don't worry, with facts आएंगे हम भी। मजाक की बात एक साइड और फैक्ट्स भाई हम दिखाते हैं फैक्ट्स क्या होते हैं।
सो जैसा कि आपने सुना लास्ट में वो बोले थे कि वो एक फैक्ट बेस्ड वीडियो भी लाने वाले हैं। So this is not the end, उनके तरफ से एक और वीडियो आने वाला है। बट एज ऑफ now जैसा कि आप देख सकते हो उनके वीडियो का लाइक टू डिसलाइक रेशियो काफी खराब है, उनको 54 के डिसलाइक्स मिल चुके हैं and on the other hand dhruv rathee को खाली 42 के। प्लस अगर आप elvish yadav का कमेंट सेक्शन खोलोगे तो पूरे टॉप कमेंट्स यही भरे हुए हैं कि hats off to Dhruv Rathee, education is important and other stuff like this. आप देख सकते हो। अब ये बहुत बड़ा सीन हो गया है भाई एंड काफी सारे यूट्यूबर्स भी इसके ऊपर रिएक्ट किए। फर्स्ट ऑफ ऑल लक्ष्य चौधरी की तरफ से ये वीडियो आया, बेसिकली इस वीडियो में वो dhruv rathee को क्रिटिसाइज किए। Then सम्राट भाई अपने स्टोरी में कहे 5 के रिप्लाईज और न्यू वीडियो लाइव NRI पर, एंड क्रेजी दीप भी कहे 1 के रिप्लाईज अगर इस पे एक सॉलिड फैक्ट्स वाला रिप्लाई चाहिए। तो लुक्स लाइक कि बहुत सारे यूट्यूबर्स की तरफ से वीडियोस आने वाला है, let's see उसमें वो क्या बोलते हैं। Also talking about the Kerala story controversy, तो खाली यूट्यूबर्स के बीच में नहीं बट एक एक्टर का भी सीन हो गया, जहां nawazuddin siddiqui का एक इंटरव्यू आया था एंड वहां पे वो the Kerala story के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन किए थे, जिसके बाद उनके ऊपर मल्टीपल आर्टिकल्स आने लगे कि वो सपोर्ट कर रहे थे the ban of this movie. Well इस चीज पर वो काफी ज्यादा गुस्सा हो गए एंड क्लैरिफाई करते हुए उन्होंने ये ट्वीट किया, please stop spreading false news just to get some views and hits, it's called cheap TRP. I never said and I would never want any film to be banned ever. Stop banning films, stop spreading fake news. Anyways चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं ipl के बारे में। तो गाइस ये वाला सीजन ipl का सबसे बड़ा सीजन रहा है, जहां गाइस स्टार स्पोर्ट्स की तरफ से ये स्टैट आया कि IPL 2023 has been the most watched IPL edition on Star Sports in history. और इतना ही नहीं, आपको पता होगा कल शुभमन गिल भी बहुत सारे रिकॉर्ड्स ब्रेक किए थे, आप पॉज करके रीड कर सकते हो। He became the youngest player to score a century in IPL playoffs, highest score in IPL playoff, joint fastest 100 and और भी बहुत सारे। बट उनके ये इनिंग्स के वजह से जियो सिनेमा का भी एक रिकॉर्ड ब्रेक हो गया, जी हां, जब वो बैटिंग कर रहे थे तब हाईएस्ट पीक वॉचिंग पहुंच गया था अबाउट 2.57 करोड़ का। एंड या अपने ब्रिलियंट इनिंग्स के ऊपर रिएक्ट करते हुए वो अपने इंस्टाग्राम में ये अपलोड किए back to back, which means back to back centuries जो उन्होंने मारा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं तारक मेहता का उल्टा चश्मा शो के बारे में। तो आपको पता होगा तारक मेहता का उल्टा चश्मा शो से रिलेटेड अभी बहुत बड़ा कंट्रोवर्सी चल रहा है, तो इसी के अराउंड बहुत सारे यूट्यूबर्स भी वीडियोस बना रहे हैं। तो क्या एक यूट्यूबर का TMKOC controversy के ऊपर वीडियो बनाने की वजह से टेक डाउन वार्निंग आ गया? जहां गाइस सूरज कुमार अपने ट्विटर में दिखाए कि उनको एक मेल आया कि ये वीडियो को हटा दो वरना स्ट्राइक पड़ जाएगा। तो इस पर वो कहे I made a video on TMKOC and I got this, तो डिलीट कर दिया वीडियो कॉज ऑलरेडी स्ट्राइक पड़ी है, तो चैनल रिस्क पे नहीं डाल सकता। बाकी इतना ही कहूंगा कि जी में दम है तो हक से लड़ो ना, और वैसे भी मैंने खुल के बजाया भी नहीं था, बाकी शेयर करो पब्लिक। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले bgmi के बारे में। तो फाइनली bgmi का रिटर्न डेट हम लोग को पता चल गया है। जहां गाइस मॉर्टल अपने स्टोरी में ये अपलोड करके दिखाए कि bgmi की तरफ से एक अनाउंसमेंट आ गया एंड इसमें ये लिखा हुआ है कि हम लोग गेम को प्रीलोड तो कर सकते हैं 27 मई से, but the game will be playable from 29 May onwards. Anyways चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं स्नेहा सचदेवा के बारे में। तो गाइस रिसेंटली मैंने अपने इस वीडियो में एक्सप्लेन किया था स्नेहा सचदेवा और पारस ठकराल के बीच में जो सीन हुआ है पूरी तरीके से, अगर आपने नहीं देखा है तो जाके देख लेना। बट ये अपेरेंटली आफ्टर that Sneha Sachdeva का चैनल जिसमें 1 मिलियन प्लस सब्सक्राइबर्स थे वो डिलीट हो गया। जी हां, वो अपने इंस्टाग्राम में ये वीडियो अपलोड करके बोली।
तो मेरा YouTube channel delete कर दिया गया है। 4 साल की मेहनत मेरी उड़ा दी यूं ही। कोई बात नहीं, मैं नहीं टूटूंगी, लेकिन मैंने एक नया YouTube channel create किया है, अब उसी के अंदर सब कुछ डालूंगी, सारी चीज़ें रिवील मैं उसी चैनल पे करूंगी।
आप लोग जाकर के बस उसको सब्सक्राइब करो और सपोर्ट दिखाओ।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं साइंस एंड फन के बारे में। तो गाइस आपके पॉपुलर टीचर को जानते होंगे, इनके मिलियंस ऑफ सब्सक्राइबर्स हैं। तो रिसेंटली वो गए थे रियल हिट पॉडकास्ट में एंड वहां पर वो एक काफी बड़ा चीज रिवील करके बताया कि उन्होंने एक बहुत बड़ा ऑफर अप्रोक्सीमेटली 80 करोड़ का ऑफर को रिजेक्ट किया। जी हाँ, टाइटल में 80 करोड़ का ऑफर के बारे में लिखा गया है, वो अपने मुंह से तो नहीं बताए बट या आप खुद सुन लीजिए उन्होंने क्या बोला।
जिस दिन मैंने अपना ऐप लॉन्च किया था, सेम डे पे मेरे पास कॉल आया था। और सर जब मैं टेबल पे बैठा एक 5 स्टार होटल में, उन्होंने मुझे एक बहुत बड़ा अमाउंट ऑफर किया। सर इतना बड़ा अमाउंट कि शायद मेरे आने वाली 2 जनरेशन 3 जनरेशन आराम से बैठ के खा सकते थे। 90% मैंने हाँ भी बोल दिया था, क्योंकि वो इतना बड़ा एक लाइफ का आप कह सकते हैं डिसीजन था कि हमने उनसे रिक्वेस्ट की कि हमें एक दिन और चाहिए। हमारी फैमिली से बात चल रही है, हमारे बड़ों से बात चल रही है। तो उस दौरान ना मेरे ब्रदर ने मुझसे एक बात बोली जो कि बहुत ज़्यादा मेरे दिल में घर कर गई कि तू अपना चैनल बेच देगा, तू अपनी आइडेंटिटी बेच देगा और तेरे बैंक में इतना पैसा आ जाएगा, तो तू उस पैसे का कितना अमाउंट खर्च कर देगा। मैंने कहा 2 CR 3 CR। कह रहे बाकी जो तेरे बैंक में पड़ा रहेगा तो उसका क्या करेगा? मैंने कहा कुछ भी नहीं। कह रहे और अगर 2-3 CR खर्च करने की बात है तो वो तो तू आज कर सकता है। मैंने उस दौरान जो बड़े बड़े लोगों से और कंपनी के एडटेक से बात की, सब मैंने उनके इंटरव्यूज देखे पूरी रात बैठ के, मैं वहाँ पे इतना कुछ सीखा। और उसमें मेन बात ये थी कि पैसा इंपॉर्टेंट है सर, लेकिन वो सब कुछ नहीं है।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले टेलीग्राम एंड व्हाट्सएप के बारे में। तो टेलीग्राम ने व्हाट्सएप को इस चीज पर ट्रोल कर दिया। जहां गाइस रिसेंटली शायद आपने ये news सुना होगा कि व्हाट्सएप में एडिट ऑप्शन आने वाला है जहां पर आप अपने मैसेज को एडिट कर सकते हो। वेल ये वाला फीचर टेलीग्राम में बहुत ही पहले से है, तो उनको ट्रोल करते हुए टेलीग्राम ने ये मीम अपलोड किया on Telegram since May 2016 edit messages 7 years later and WhatsApp का ट्वीट जहां पर वो बोल रहे हैं it's here. Anyways चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले सलमान खान एंड विक्की कौशल के बारे में। तो विक्की कौशल अपने एंड सलमान खान के वायरल वीडियो के ऊपर बात की है। जहां गाइस रिसेंटली अबू धाबी में आईफा का कुछ इवेंट हुआ था एंड वहां से ये वाला वीडियो बहुत ज्यादा वायरल जा रहा था, जहां पर आप देख सकते हो कि विक्की कौशल यहां पर खड़े हुए हैं एंड सामने से सलमान खान वॉक करके आ रहे होते हैं, तो उनके बॉडीगार्ड्स उनको साइड कर देते हैं एंड इवन सलमान खान भी उनसे कुछ लंबा कॉन्वर्सेशन नहीं करते हैं, 2 सेकंड कुछ बात करके आगे बढ़ जाते हैं। तो कुछ लोग बोलने लगे कि यहाँ पे विक्की कौशल का इंसल्ट किया गया, या सलमान खान उनसे जानबूझ के रूडली बिहेव किए। वेल इन सारे स्पेकुलेशंस के ऊपर रिएक्ट करते हुए उन्होंने ये कहा, a lot of times there is unnecessary chatter about things, there is no point about it, things don't actually are as they seem in the video, there is no point in talking about it. Basically saying कि लोगों का परसेप्शन गलत है अबाउट that video, जैसा कि उस वीडियो में दिख रहा है वैसा है नहीं, तो उसके बारे में बात करके कुछ फायदा नहीं। तो चलिए आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले सिंगर कैलाश खेर के बारे में। तो कैलाश खेर बहुत ज्यादा गुस्सा हो गए इस चीज पर। जहां गाइस रिसेंटली लखनऊ में खेलो इंडिया का कुछ ओपनिंग सेरेमनी वगैरह था, अपेरेंटली वहां के ऑर्गेनाइजर से बहुत बड़ा मिसमैनेजमेंट हो गया, जिस पर कैलाश खेर बहुत ज्यादा गुस्सा हो गए। आप खुद सुन लीजिए उन्होंने क्या बोला।
तमीज सीखो। एक घंटा हमको इंतजार कराया, उसके बाद तमीज नाम की कोई चीज ही नहीं है। क्या है ये खेलो इंडिया? खेलो इंडिया तब है जब हम खुश हैं, घर वाले खुश होंगे तो बाहर वाले खुश होंगे इस दुनिया में। तमीज सीखो, होशियारी झाड़ रहे हो, कोई किसी को काम करना आता नहीं। अगर बोलना चाहेंगे तो इतने बोल देंगे कि छोड़ दीजिए सब।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले mumbiker nikhil के बारे में। तो mumbiker nikhil थोड़ा सा बात की अबाउट his past controversies. या गाइस आज वाले व्लॉग में वो अपने पास्ट यूट्यूब करियर के बारे में थोड़ा सा बात किए कि कैसे उनके कुछ खराब यूट्यूबर फ्रेंड्स वगैरह बने। आप खुद सुन लीजिए उन्होंने क्या बोला।
हुआ कुछ मेरे साथ, लेकिन वो क्या हुआ मैं नहीं बोलूँगा। अगर मैं वो बोलूँगा तो शायद मेरे को व्यूज़ एक्स्ट्रा मिलेंगे, मेरे को ड्रामा हो जाएगा, बट आपको मेरी आदत पता है, मैं वो सब ड्रामा नहीं करता। मैंने कभी इसके बारे में बोला नहीं, लेकिन मुझे हमेशा एज अ बैड फ्रेंड का टाइटल मिला है। ओ निखिल से दोस्ती होती है तो निखिल से दोस्ती टूट जाती है, निखिल को एटीट्यूड को प्रॉब्लम है। नहीं, मैं आज आपको एक सच चीज़ बोलता हूँ। अनफॉर्चुनेटली बड़े दुख की बात है कि यूट्यूब के थ्रू जो मेरे काफ़ी दोस्त बने ना, साले सब के सब एकदम, मतलब कसम से बोलता हूँ, मेरी किस्मत ही ख़राब है। ये फेम और ये अटेंशन के चक्कर में ये सब लोग ना, सब लोग पॉइजनस हो जाते हैं। आपको पता है, अगर आज से 3 साल पहले जाओ तो लोग पता है क्या बोलते थे, अरे वो बेटर है, ये बेटर है, आप ख़राब हो, बस मत मिलना इसको। तो इतना सा पॉइजन होता था। अभी ऑडियंस बहुत खूबसूरत हो गई है। किसी यूट्यूबर के वीडियो में देखोगे वो खड़ा हुआ है, वो बात कर रहा है, किसी के भी, मैं अपनी जनरली बात किसी की भी बात कर रहा हूँ, तो उन लोगों को बैठे बैठाए फेम मिलता है। उन लोगों को लोग जो है बैठे बिठाए अपने सर पर चढ़ा के ना महान बना देते हैं। जबकि आप चैनल किसी और यूट्यूबर का देख रहे हो, लेकिन उसके दोस्त को इतना चढ़ा देते हो ना आपको, फिर भी एज ए क्रिएटर हम सब समझते हैं, because हमको आदत हो गई ये सब पॉइजन, ये सब फेम, अटेंशन की, we don't care. लेकिन जो साथी होता है ना, वो बर्दाश्त नहीं कर पाता, एंड वो चीज़ पूरा का पूरा टॉक्सिक कर देता है पूरा एनवायरनमेंट।
तो चलिए आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले नास डेली के बारे में। तो रिसेंटली नास डेली अपने चैनल में एक वीडियो अपलोड किए थे we broke up, and yeah by the title आप समझ सकते हो ये उनका ब्रेकअप स्टोरी था, जहां पर वो पूरी तरीके से एक्सप्लेन किए कि क्यों इनका ब्रेकअप हुआ। इस वीडियो के बारे में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉइंट उठाया गया बाय the Bong गाय। उन्होंने ट्वीट किया, Nas Daily first uploaded their breakup video, he got reach, next day he uploaded a video where he is talking about a paid subscription, nice move. And yeah सही में अगर आप उनका चैनल खोलकर देखोगे तो नेक्स्ट डे उन्होंने कुछ पेड सब्सक्रिप्शन लॉन्च किया था। तो चलिए आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं carryminati के बारे में। तो carryminati का न्यू वीडियो का डेट हम लोग को पता चल गया है, जहां गाइस वो अपने इंस्टाग्राम में ये रील अपलोड किए, next video on Monday, and video के थ्रू भी हम लोग को समझ आ गया कि ये एक बिग बॉस रोस्ट वीडियो होने वाला है। तो या तो चलिए अब कुछ अचीवमेंट्स के बारे में बात करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सेहोर news 24 ने कंप्लीट कर चुके हैं 100 के सब्सक्राइबर्स, then volt 18 ने भी कंप्लीट कर चुके हैं 100 के सब्सक्राइबर्स, then toxic explanation 7 ने कंप्लीट कर चुके हैं 1 million subscribers, then Payal gaming ने कंप्लीट कर चुकी है 3 million subscribers, and finally Hanif Asmani को मिल चुका उनका सिल्वर प्ले बटन। तो many many congratulations to all of them. तो या तो चलो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर लेना। news सबमिशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप कुछ news भेजोगे तो आपको क्रेडिट्स भी मिल सकता है मेरे डिस्क्रिप्शन में। तो ऐसे सपोर्ट करते रहना, मिलते नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.